मेरे सभी प्यारे साथियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। और आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे एक नया figure of speech, और उस नए figure of speech, उस नए अलंकार का नाम है alliteration. Alliteration को दोस्तों हम हिंदी में क्या कहते हैं? अनुप्रास अलंकार कहते हैं। अच्छा, तुमने अनुप्रास का नाम भी सुना होगा और अच्छे से पढ़ा भी होगा। जब आपने हिंदी में पढ़ा है तो पहले एक बार हिंदी में उसको सीख लीजिएगा और समझ लीजिएगा। अगर हिंदी में आपने अनुप्रास समझ लिया, सीख लिया, इंग्लिश अपने आप समझ आ जाएगा, पढ़ना या मत पढ़ना, ठीक है। चलो देखते हैं हिंदी में क्या कहता है। पहले हिंदी में एक बार समझो कि अनुप्रास अलंकार क्या होता है। एक ऐसा सेंटेंस जहां पर वर्णों की आवृत्ति बार-बार हो, एक ही वर्ण की आवृत्ति बार-बार हो तो वहां पे क्या होता है, हमारा अनुप्रास अलंकार होता है। जैसे एग्जाम्पल के माध्यम से समझो, हमने कहा रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीताराम। अब रघुपति राघव राजा राम, देखो इस लाइन में कौन से शब्द की आवृत्ति बार-बार हुई? बोले रा शब्द की आवृत्ति बार-बार हुई। एक और एग्जाम्पल, और जब रा शब्द की आवृत्ति बार-बार हुई तो इस सेंटेंस में कौन सा अलंकार होगा? Alliteration होगा, अनुप्रास अलंकार होगा, ठीक है। दूसरा, आपने एक और एग्जाम्पल सुना होगा कि खड़क सिंह के खड़कने से खड़कती हैं खिड़कियां, खिड़कियों के खड़कने से खड़कता है खड़क सिंह, ठीक है। तो यहां पर इसमें भी खा जो लेटर है वो बार-बार रिपीट हो रहा है, यानी कि ख वर्ण जो है वो बार-बार क्या हो रहा है, उसकी आवृत्ति हो रही है, तो इसलिए यहां पर भी अनुप्रास अलंकार है। एक और एग्जाम्पल समझो, जैसे चंदू के चाचा ने चंदू की चाची को चांदनी रात में चांदी की चम्मच से चटपटी चटनी चटाई, तो यहां पे कौन से वर्ण की आवृत्ति बार-बार हुई? चा वर्ण की आवृत्ति बार-बार हुई। तो इसका मतलब क्या है कि जब एक ही वर्ण का रिपीटेशन, यानी कि एक ही लेटर का रिपीटेशन जब बार-बार होने लगे तो वहां पे alliteration figure of speech हो जाता है। जैसे इसे समझो, इन alliteration, अगर हम alliteration की बात करते हैं तो there is, there is the repetition of a words, वहां पे क्या दिखाया जाएगा आपको? रिपीटेशन दिखाया जाएगा, और किसका? ऑफ वर्ड्स, या तो वो शब्दों का रिपीटेशन दिखाया जाएगा, लेकिन वो जो शब्दों का रिपीटेशन होगा वो क्या होगा? ऑफ सेम साउंड, एक ही साउंड का रिपीटेशन होगा। या दूसरी चीज आपको क्या देखना है सेंटेंस के अंदर, ये देखना है कि the repetition of the same letter. अगर सेम वर्ड नहीं है, repetition of a words of the same sound नहीं दिखाया जा रहा है, तो repetition of a same letter, एक ही लेटर का बार-बार रिपीटेशन दिखाया जाएगा। इस तरीके से जैसे इस एग्जाम्पल में देखो, एच वर्ड का रिपीटेशन जो है वो बार-बार दिखाया जा रहा है।
देखिएगा हर एक वर्ड काहे से शुरू हो रहा है सर, एच से शुरू हो रहा है, तो यहाँ पे एच वर्ड क्या है, रिपीटेशन है। इसी तरीके से the repetition of a same letter, एक ही लेटर का रिपीटेशन दोस्तों दिखाया जाएगा। दूसरी चीज, और अथवा सिलेबल, कोई भी सेम सिलेबल होगा एट द बिगिनिंग, शुरुआत में of two or more words, कम से कम दो शब्दों के साथ तो सेम लेटर का रिपीटेशन होना ही चाहिए, और ज्यादा कितने भी हो सकते हैं। जैस-, जैसे हमने कहा हाउ हाई, कम से कम ये दो तो होने ही चाहिए। हमने कहा हाउ हाई, कम से कम ये दो तो दोस्तों होना ही चाहिए। और इसमें तो हर एक वर्ड जो है वो काय से है, या शब्द से, एच वर्ड से ही रिपीट है, तो इसलिए इसमें क्या है आपका रिपीटेशन, यानी कि alliteration figure of speech होगा, क्योंकि रिपीटेशन किसका दिखाया गया, एच वर्ड का, ठीक है, एच लेटर का। इतनी चीजें क्लियर हो गई। जैसे हाउ हाई हिज हाईनेस, कितना ऊँचा हिज हाईनेस का मतलब होता है उसके मालिक हो कोई, ठीक है, या मा-, आ, कुछ भी कह सकते हो, उसके मालिक कह सकते हो, महामहिम कह सकते हो, अपने अहंकारी सिर को कितना ऊँचा रखते हैं। How holds his haughty head, haughty का मतलब अहंकारी, हेड का मतलब सिर, और हाउ हाई का मतलब कितना ऊँचा रखते हैं, ठीक है। तो पहले वाले में कौन से वर्ड की रिपीटेशन बहुत हुआ, एच वर्ड, इसीलिए इसमें क्या है, alliteration. दूसरा देखो, दूसरा एग्जाम्पल दोस्तों देखो, यहाँ पे अ लोड, देखो एल आया, ऑफ लर्निंग यहाँ पर भी एल आया, लंबरिंग यहाँ पर भी एल आया, ऑफ हिज हेड। तो हमने कहा कम से कम दो वर्ड के साथ तो रिपीटेशन होना ही चाहिए, अधिक कितने भी हो, यहाँ पर तीन हो गए, तो एक ही वर्ण की यानी कि एक ही लेटर का रिपीटेशन जब एक दो से अधिक बार हो तो वहाँ पे क्या होगा, alliteration figure of speech होगा। इतनी चीजें क्लियर हो गई। A load of learning lumbering to his head, यानी कि उसका जो माइंड है, उसका जो मस्तिष्क है, मस्तिष्क में जो सीखने का, लंबरिंग का जो बोझ है, वो लर्निंग का जो बोझ है वो लगातार बढ़ता जा रहा है। जैसे आज के डेट में तुमने देखा होगा कि जो युवा है वो पढ़ने का स्ट्रेस बहुत ज्यादा लेता जा रहा है, ठीक है, उसी तरीके से अ स्ट्रांग मैन स्ट्रगलिंग, जो स्ट्रांग मैन होते हैं वो क्या करते हैं, संघर्ष करते हैं with the storm of fate, यानी कि चाहे उनका भाग्य जो है वो कितना भी बुरा क्यों ना हो, वो हर बुरे समय को हंस करके उसका सामना करने को तैयार रहते हैं। तो यहाँ पर हम तुम्हें समझाना ये चाह रहे हैं, जो स्ट्रांग, देखो एस, स्ट्रगलिंग, स्टॉर्म्स, देखो यहाँ पर भी एस वर्ड का रिपीटेशन बार बार हुआ कि नहीं हुआ, और जब एस वर्ड का रिपीटेशन बार बार हुआ दोस्तों तो क्या होगा, कौन सा figure of speech, alliteration है हमारा। देखो यहाँ पर भी F, F, full fathom five, thy father lies.
Full fathom five thy father lies, यहाँ पे एफ वर्ड तेजी से एक बार देख लीजिएगा, एफ वर्ड का रिपीटेशन बार बार हुआ, इसलिए यहाँ पर भी इस लाइन में भी alliteration है। शैली, यहाँ पर ये एक नाम है, ये एक नाउन है, ये वर्ब है, ठीक है। तो Sally sells sea shells by the sea shore, जो सैली है, जो सैली है वो समुद्र के किनारे सीपियाँ बेचती है। सैली जो है वो समुद्र के किनारे सी सेल्स को बेचती है, बाय द सी शोर, समुद्र के किनारे, ठीक है। तो देखो यहाँ पे एस वर्ड जो है वो लगातार आया है, एस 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 एस। तो कौन सा figure of speech होगा जाए हो जाएगा हमारा alliteration, यानी कि अनुप्रास। जब एक ही लेटर का रिपीटेशन बार बार हो तो वहां पे alliteration होता है। जैसे rascals and rugs run a race round and round the rugged rock. देखो ये TGT 2005 में आया और इसमें कौन नहीं बता देगा, तुरंत बता दोगे आर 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 आर। जब एक ही वर्ण जो है बार बार रिपीट हो रहा है और जब बार बार रिपीट हो रहा है तो कौन सा होगा, alliteration figure of speech होगा। The sly snake slithered slowly in the sand, यहाँ पे तुरंत बता दोगे एस वर्ड का रिपीटेशन बार बार हो रहा है, इसीलिए इसमें भी क्या है, alliteration figure of speech है। Peter Piper picked a peck of papers, P P P P P, देखो पी वर्ड का रिपीटेशन बार बार हो रहा है, यानी कि पी लेटर का रिपीटेशन बार बार हो रहा है, इसलिए यहां पर भी alliteration है। अगला सी सेल, सी सेल, ये तो हो गया आपका। आई बॉट अ बैग, तो बी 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 बी, ठीक है, तो बी वर्ड का रिपीटेशन बार बार है, इसीलिए यहां पर भी क्या है हमारा alliteration है। तो alliteration जो figure of speech होता है उसमें एक ही लेटर जो है वो बार बार रिपीट होता है, और जब दो या दो से अधिक बार रिपीट होता है, कम से कम दो और अधिक कितना भी हो सके, तो वहां पे हमेशा अनुप्रास अलंकार लगाइएगा, यानी कि alliteration figure of speech को लगाइएगा। इतना क्लियर हो गया। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत साथियों।